नमस्कार दोस्तों, पूनम किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएँगे उड़द की दाल की कचौड़ी, वो भी गेहूँ के आटे से एकदम खस्ता कचौड़ी बनकर तैयार होंगी। तो इसके लिए हमने ये एक कटोरी दाल शाम को भिगो दी थी और इसको धुल के साफ़ कर लिया है। छिलके वाली हो तो आप धुल लें। तो अभी क्या करना है, इसको हमने ग्राइंडर में डाल दिया है, इसको पीस लेंगे। तो सबसे पहले क्या करेंगे, ये हमने एक साथ नहीं पीसनी है, आधी आधी करके पीसनी है। इसमें हम डालेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, एक से डेढ़ चम्मच सौंफ पिसी हुई, आधा चम्मच जीरा, साबुत जीरा, और आठ से दस काली मिर्च, चार लौंग, और थोड़ी सी हींग। और आधा चम्मच नमक। सभी चीज़ों को डाल के एकदम बारीक नहीं पीसना है, दरदरा पीसना है। तो देखिए हमने पीस लिए दाल। अभी इसको फ्राई करेंगे तो ये हमने कढ़ाई में सरसों का ऑयल लिया है दो चम्मच और इसको गर्म कर लिया है अच्छे से। अब ये दाल हम इसमें डाल देंगे। गैस का फ्लेम स्लो रखना है, धीमी आंच पे इसको भूनना है। भूनने में कम से कम चार पाँच मिनट का समय लगेगा, पाँच से छः मिनट का। और मसाले आप इसमें कोई भी ऐड नहीं करने हैं क्योंकि मसाले हमने सभी पीसते टाइम डाल दिए थे इसमें। और इसमें हम अभी डालेंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी।
तो आप देख सकते हैं इसको कम से कम छः मिनट हो चुके हैं भूनते हुए और इसका सारा मॉइस्चर ख़त्म हो गया है। मॉइस्चर बिल्कुल नहीं रहना चाहिए कचौड़ी इसमें दाल में, नहीं तो कचौड़ी सोगी हो जाती है अगर मॉइस्चर रहेगा। तो इस तरह दाल भून कर हमने तैयार कर ली है। अभी इसको बाहर निकाल लेते हैं। अब क्या करेंगे, अब इसके लिए हम आटा गूँथेंगे। तो क्या करना है, ये आधा कटोरी हमने सूजी ली है और इसमें हम आधा कटोरी पानी, गर्म पानी, गुनगुना हो पानी, उसको डाल के इसको लगभग दस मिनट के लिए रख देते हैं। इस तरह सूजी डालने से क्या होगा कि बिल्कुल भी एक भी कण उसमें दिखाई नहीं पड़ेगा और एकदम से अच्छे से मैश हो जाएगी। तो देख सकते हैं ये सूजी अच्छे से फूल गई है, सारा पानी इसने एब्जॉर्ब कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच नमक और लगभग पाँच बड़े चम्मच इसमें हमने ये रिफाइंड ऑयल डाल दिया है इसमें। इसको मिक्स कर देना है इस तरह। आपको ये एकदम से नया तरीका है ये कचौड़ी बनाने का और ये बहुत बढ़िया कचौड़ी बनती है एकदम से क्रिस्प। तो इसमें हम डालेंगे अपने क्वांटिटी के हिसाब से आटा। आपको जितनी क्वांटिटी में बनानी है उस हिसाब से ले सकते हैं। तो आटा डाल के इस तरह मिक्स करना है। तो देखिए इसमें बस अच्छे से मिक्स कर लिए हैं हमने ये सूजी। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक सॉफ्ट सा डो लगा लेंगे। तो देखिए ये आटा हमने गूँथ लिया है, एकदम सॉफ्ट सा गूँथ के तैयार हुआ है। तो इसको हम रख देंगे दस मिनट के रेस्ट के लिए। तब तक क्या करना है, ये दाल जो भूनी है उसके इस तरह हम ये पेड़े जैसे बना लेंगे, इस तरह दबा के। इससे कचौड़ी भरने में बहुत आसानी होती है इस तरह से। तो देखिए ये हमने इस तरह पेड़े बना के रख लिए हैं। अभी हम आपको कचौड़ी दिखाएंगे किस तरह भरनी है।
तो देखिए, ये हमने इतना आटा लिया है और इसको इस तरह गोल गोल करना है। ऐसे इस तरह कुल्हड़ जैसा बना लेना है इसका और इसमें ये एक गोली रख देंगे और इसको इस तरह बंद कर देंगे। इससे क्या होगा कि इस तरह बनाएँगे तो बिल्कुल भी फटेगी नहीं कचौड़ी आपकी। और अच्छे से इसको पैक कर देना है। और इसी तरह हम बाकी भी भर के तैयार कर लेते हैं। तो सारी हमने भर ली है, अब क्या करेंगे, इनको बेलते हैं। तो देखिए, इतनी बड़ी ये कचौड़ी हमने इतनी मोटी हमें बेलनी है और इस तरह बेल के तैयार कर लेनी है। अभी हमने ऑयल को गर्म कर लिया है, इसको मीडियम फ्लेम पे गर्म करना है ऑयल को। अभी हम जैसे एक थोड़ी सी आटे की गोली डाल के देखिए, वो तुरंत ऊपर आ गई है। तो ये हमारा आटा ऑयल एकदम से परफेक्ट है। तो इसमें हम ये कचौड़ी डाल देते हैं। एक बार में जितनी आ जाए आसानी से उतनी आप डालें। तो देखिए, जैसे ये आपने कचौड़ी डाली, उसके लगभग एक मिनट के बाद ये फूल कर ऊपर आ गई है। तो इसको अब हम पलट देंगे और इनको सिकने में कम से कम छः सात मिनट का समय लगता है। धीमी आंच पे सेकनी है उलट पलट के। तो देख सकते हैं ना, ये कितनी अच्छी से फूली है कचौड़ी, आप देख रहे हैं। तो देखिए कितना सुंदर कलर आ गया है। इस तरह सिकनी तो चाहिए और अभी हम इनको बाहर निकाल लेते हैं। मैदे की होती हैं, वो हेल्दी नहीं होती हैं, नुकसान करती है मैदा, तो इसलिए आप गेहूँ के आटे से इस तरह बनाएँ। खस्ता कचौड़ी बहुत बढ़िया बनकर तैयार होती हैं फ्रेंड्स। तो देखिए कितनी बढ़िया कचौड़ियाँ बनकर तैयार हो गई हैं। अब त्योहारों का सीज़न आ गया है तो आप खस्ता कचौड़ी इस तरह गेहूँ के आटे की बनाकर तैयार करें। देखिए कितनी बढ़िया तरीके से भरी हैं, पूरी दाल एकदम से पूरी कचौड़ी में भरकर तैयार हुई है। तो अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और।